Good morning dear students, welcome to our UKG class, so students, today's subject is GK, book name is Bird Around Us, today's date is 3rd of February 2022 and the day is Thursday, so students, let's start, open your book Chapter is 15, chapter name is Birds, page number is 20, बच्चों हमने PS class में 6 Birds नेम की Reading की थी, कौन-कौन से 1, 2, 3, 4, 5, 6, आज हम बागी की जो 3 Birds हैं हम उनकी Reading करेंगे, देखेंगे कि उनकी Meaning क्या होती हैं, फिर हम इसको Copy में Write करेंगे, शली स्टार्ट करते हैं क्या है यह First Bird, Ostrich, Spelling is O-S-T-R-I-C-H, Ostrich, Ostrich means क्या होता है, सुतुर मुर्ग, यह देखें सुतुर मुर्ग वाना हुआ है, इसको English में क्या बोलते हैं, Ostrich, यह क्या होता है, Ostrich सबसे बड़ा बर्ड होता है, दुनिया का सबसे बड़ा बर्ड कौन सा होता है, Ostrich, ओक Okay, Next Bird Name is Eagle, Eagle means क्या होता है, गिद, गिद या चील, तो Spelling is E-A-G-L-E, Eagle, Eagle means गिद, गिद क्या होता है, जो उपर आकास में उड़ते नहीं रहतें, गिद, तो Eagle, Eagle means गिद, And, Next क्या है, King Fisser, this pairing is K-I-N-G, King, F-I-S-H-E-R, King Fisser, King Fisser means क्या होता है, राम चिडिया, इसको क्या बोलते हैं, आम भासा में राम चिडिया, कैसी होती है, इसका जो फेस होता है, वो थोड़ा बड़ा होता है, इसकी जो पूछ होती है, वो थोड़ी छोटी होती है, इसको King F क्यों कहते हैं, क्योंकि ये फिसिंग करने में मास्टर होती है के करती है, मचलियां पकड़ती है, तो इसे King Fisser कहते हैं, तो बच्चों आपको ये बर्स नेम करने हैं, चले एक बार फिर से इसकर वीजन करते हैं, पैरट, पैरट मींस तोटा, क्रो, क्रो मींस कवा, स्पैरो स्पैरो मींस चिडिया, पिजन, पिजन मींस कभूतर, पिकॉक, पिकॉक मींस मोर, आउल, आउल मींस उल्लू, ओस्ट्रिच, ओस्ट्रिच मींस सुतुर्मूर, इगल, इगल मींस गिद, किंग फिसर, किंग फिसर मींस राम चिडिया, तो बच्चों आपको ये बर्स नेम करना है चले देखते हैं इसको कॉपी में कैसे करेंगे फर्स्ट याब टो राइट देट लिखे आपको वन टाइम लिखना है डेट में सन्कानी है अपको डे में सन्करना है टूडेस देटे इस थरस्टे टी एच यू-r-s-d-a-y थरस्टे first you have to write cw date and day and heading birds name तो आपने आज कौन से birds name रिट किये ostrich, eagle and kingfisher ostrich means सुतुल मुर्ग, eagle means गेद, kingfisher means राम चुड़िया तो आपको ये three birds अपनी copy में write करने है one line में and आपको ostrich के नीचे ostrich की spelling पूरे one page में write करने है and eagle की line की नीचे आपको eagle की spelling पूरे one page में and आपको kingfisher की line की नीचे kingfisher की spelling पूरे one page में write करने है फिर आपको ये वर करने के बाद आपको homework भी ऐसे ही करना है फिर दोनों work की pick click करके group में send करने है thank you students, have a nice day